Courage. दोस्तों Courage के हिंदी मीनिंग समझने से पहले हम समझते हैं कि हम Courage को किस सेंटेंसेस के लिए यूज करते हैं। जब भी हमें कोई दिलेरी दिखाने वाली बात आती है तो अब हम इंग्लिश वर्ड Courage को यूज करते हैं, Courage को। लेकिन केवल दिलेरी के लिए ही हम Courage को यूज नहीं करते, दिलेरी के अलावा भी कुछ हिंदी वर्ड्स और होते हैं जिनके लिए हम Courage को यूज करते हैं। तो आइए दोस्तों इस छोटी सी ट्यूटोरियल में समझेंगे Courage का हिंदी मतलब। तो Courage का हिंदी मतलब होता है कलेजा, दिलेरी, धैर्य, निर्भयता, पराक्रम, प्रताप, वीरता, शूरता, शौर्य, साहस, हिम्मत, हौसला, जुर्रत या मर्दानगी। तो दोस्तों ये कुछ हिंदी वर्ड्स हैं जिसके लिए हम Courage को यूज कर सकते हैं। आइए दोस्तों हम समझ लेते हैं कि हम Courage को इंग्लिश सेंटेंसेस में कैसे यूज करेंगे। और हमारा पहला एग्जाम्पल है I wish you courage and success. I wish you courage and success मतलब मैं आपके साहस और सफलता की कामना करता हूं। चलिए दोस्तों हम Courage का एक और एग्जाम्पल भी समझ लेते हैं। I know you have the courage to talk to him. I know you have the courage to talk to him मतलब मुझे पता है कि तुम में उससे बात करने की हिम्मत है। दोस्तों इस सेंटेंस में Courage का मीनिंग हुआ हिम्मत।